और अब बात कर लेते हैं मार्च का जिल्दी से आपको अपडेट्स पता देते हैं हिंदोस्तान की एकोनॉमी की जीडीपी इसक्वाटर सारे साथ फीसदी रहने की संभावना है आकाश जिल्दल की प्रेडिक्शन थी मार्च का जीस्टी कलेक्शन एक लाग पच्छतर हजार और ऊपर गया इसके अलावा यूएस की जीडीपी हलकी बढ़ने के संभावना जाहिर की जा रही है चाइना का ऑइप कम होने की संभावना डॉलर में तेजी की संभावना जाहिर की गई है, यूरू में भी तेजी की संभावना है तो ये मार्केट से जो रिलेटेड जानकारी है वो हम आप तक पहुंचा रहे हैं और सबसे बड़ी बात है कि इंदुस्तान की कुरामी पूरी तरीके से इस वक्त बूम करते हैं आज मार्केट से क्या ख़बर लाएं आप बिल्कुल सही कहा अपने प्रिया जी एस्टी कालेक्शन की मेरी प्रडिक्शन थी 1.75 लाक करोड से उपर रहने की और आपके सामने डेटा है 1.78 लाक करोड जी एस्टी कालेक्शन आई है तो क्लियरली दिखा रहा है हिंदुस्तान की एकॉनमी की तरक्की हिंदुस्तान की एकॉनमी किस तरीके से बढ़ रही है किस तरीके से ग्रो कर रही है और मोधी राजमे मोधी सरकार में जी एस्टी लाँच हुई उस समय कुछ स्केप्टिस्टिम भी था कि GST कामयाब होगी की नहीं लेकिन क्लियरली ये हमारे प्रधान मंतरी नरेदर मोधी साहब और उनकी टीम की काबलियत है कि GST एक ऐसा तक्सेस्फल टेक्स बनके आया है जो हिंदुस्तान की काफी बूस्ट दे रहा है तो मेरी और्ग देश कोड़ें नहीं नहीं क्ति हैं इस वार अच्छी राने की सभावना य हमारे वांकिंग ऑर बहुत बहुत बढ़िया हो रही है, बहुत अच्छी बाइंग और कंजमिशन हो रही है, और हमारे राइवल एकॉनमीज का देखें, तो हम देखी रहे हैं, क्या बुरा हाल है, आज हिंदुस्तान की आप देखें, पॉरेक्स, आज हमारे पास जो पॉरेक्स के भंधार हैं, आज 642 बिलियन डॉलर से उपर की फॉरेक्स हमारे पास है, अब कपेर कीजिए हमारे पड़ोसी पाकिस्तान से, 7 बिलियन डॉलर के फॉरेक्स ज़र्ब में वो स्ट्रकल कर रहे हैं, तो एक तरफ हिंदुस्तान की तरक्की दिख रही है, दूसरी तरफ राइवल एकॉनमी दिख रहा है किस दिके से कमजोर है, जपान की बात करें, जर्मनी की बात करें, इस दोनों एकॉनमीज में हमने देखा है, जड़ी पी गोथ को लेके सवाल खड़े होए है, जड़ी पी गोथ इनकी नेगेटिव में भी पीछे गई है, और बहुत कम भी है, तो हिंदुस्त करने के मंत्र जो फूके हैं, तो कहीं न कहीं हिंदुस्तान की एकॉनमी को आने वाले तीन साल में वर्ल्ल की थर्ड पिगेस्ट एकॉनमी के रूप में इस्टैबलिश करेंगे और उसका फाइदा हर एक को, हर व्यक्ति को, चाहे वो हमारा गरीब भाई-बहन हो, जडूर क गाउं में रहता है, चाहे मेट्रोबालिटन सिटी में रहने वालों है, एक पोजिटिव संकेत भी है कि भारत की एकॉनमी बहुत तेजी के साथ भूम कर रही है, थाएंकि सोमच बहुत धन्यवाद आपका आकास जिंदल जी हमारे साथ जोडने के लिए और भारत 24 के जाने के लिए